बच्चों, कक्षा आठवीं व्याकरण में अब हम पढ़ेंगे मुहावरे। मुहावरे क्या होता है और इसका प्रयोग कैसे किया जाता है। ऐसे वाक्यांश जो सामान्य अर्थ के स्थान पर विशेष अर्थ प्रकट करते हों, उन्हें मुहावरा कहते हैं। सामान्य अर्थ के स्थान पर विशेष अर्थ प्रकट करते हों। मुहावरे का प्रयोग भाषा को रोचक और प्रभावशाली बनाने के लिए किया जाता है। भाषा को रुचिकर बनाने के लिए कि भाषा पढ़ने में अच्छी लगे। यदि हम अपनी बात को प्रभावशाली ढंग से कहना चाहते हैं तो भाषा में मुहावरों का प्रयोग आवश्यक है। मतलब यदि हम अपनी बात का प्रभाव दूसरों पर डालना चाहते हैं, दूसरों पर अच्छा प्रभाव रहे, इसके लिए हम प्रयोग मुहावरों का करते हैं। मुहाव, भाषा में मुहावरों के महत्व और उनकी उपयोगिता क्या है, वो हम देखेंगे कि उनकी उपयोगिता क्या है और महत्व क्या है। मुहावरे के प्रयोग से वाक्यों की सुंदरता बढ़ती है। एक तो वाक्य सुंदर हो जाते हैं और उनके अर्थ सौंदर्य में वृद्धि हो जाती है। जो अर्थ का सौंदर्य है वो भी बढ़ जाता है। मुहावरों के प्रयोग से भाषा संक्षिप्त, सरल, स्पष्ट एवं सुंदर हो जाती है। भाषा संक्षिप्त कैसे हो जाती है? भाषा छोटी हो जाती है क्योंकि मुहावरे छोटे होते हैं, उनका अर्थ विशाल होता है, व्यापक होता है उनका अर्थ, तो इससे भाषा संक्षिप्त भी हो जाती है। अब है वाक्य। प्रयोग के समय मुहावरे में आए शब्दों के रूप, लिंग, वचन, पुरुष, काल आदि के कारण बदलते रहते हैं। जो वाक्य होते हैं वो बदलते रहते हैं, परंतु मुहावरे की मूल शब्दावली में कोई परिवर्तन नहीं होता। मुहावरे चाहे स्त्रीलिंग के वाक्य हो चाहे पुरुष लिंग के वाक्य हो, सभी में वो शब्द वैसे के वैसे ही प्रयोग किए जाते हैं। अब है प्रसिद्ध मुहावरे और उनका वाक्य प्रयोग। जो ज्यादातर प्रचलन में है मुहावरे, हम उन मुहावरों को देखेंगे और उसका वाक्य में प्रयोग किस तरह से होता है। जैसे अक्ल का दुश्मन। अक्ल का दुश्मन यानी मूर्ख होना। तुम्हारी समझ में कुछ भी नहीं आएगा क्योंकि तुम तो अक्ल के दुश्मन हो। ये वाक्य में उसका प्रयोग हुआ। फिर है आंखें खुलना। आंखें खुलना देखो, होश में आना। जब मित्र को अपनी आंखों से बेईमानी करते हुए देख लिया तब राकेश की आंखें खुल गईं। तो इस प्रकार और भी मुहावरे दिए गए हैं जिसके सेंटेंस बनाकर आ, कुछ के अर्थ समझाए जा रहे हैं। इसके वाक्य की रचना फिर आप कॉपी में स्वयं करेंगे। केवल यहाँ पर इनको समझाया जा रहा है। जैसे देखो यहाँ पर दिया गया कौन सा? आग बबूला होना। आग बबूला होना मतलब क्रोध से भर जाना, अत्यधिक क्रोधित होना। पता नहीं मनोज को क्या हो गया है छोटी छोटी बात पर आग बबूला हो उठता है। मतलब सेंटेंस यहाँ बनाया गया है। फिर है आकाश पाताल एक करना, बहुत परिश्रम करना। आकाश पाताल एक करना, बहुत अधिक परिश्रम करना। तो देखो सेंटेंस दिया गया है, रीता आकाश पाताल एक करके कक्षा में प्रथम आई है। उसने जब पढ़ाई में अत्यधिक परिश्रम किया तभी वो कक्षा में प्रथम आई है। फिर आसमान सिर पर उठाना, बहुत शोर करना। देखा होगा बच्चे जब घर में आते हैं तो कहते हैं आसमान सर पर उठा रखा है। इस कक्षा के छात्रों ने तो आसमान सिर पर उठा रखा है, क्योंकि बच्चे भी बहुत शोरगुल करते हैं क्लास के। तो ये सेंटेंस बनाया गया है। फिर है ईद का चांद होना, बहुत दिनों बाद मिलना, कान भरना यानी चुगली करना। कान भरने का देखो दिया गया है चुगली करना। तो कुछ वाक्य मुहावरे दिए जाएंगे जिनका आपको वाक्य बनाना रहेगा। अर्थ हम देंगे और आप वाक्य बनाएंगे। कान खड़े होना, सावधान हो जाना। फिर जैसे यहाँ देखो सेंटेंस दिया है, सिपाही को देखते ही चोरों के कान खड़े हो गए और वे भाग गए। और भी मुहावरे देखेंगे, गिरगिट की तरह रंग बदलना। गिरगिट की तरह रंग बदलना मतलब क्या होता है? सिद्धांतहीन होना, जिसका कोई सिद्धांत ना हो। आजकल के नेता तो गिरगिट की तरह रंग बदलते हैं। फिर है गागर में सागर भरना, बहुत अच्छा मुहावरा है। संक्षेप में बहुत कुछ कह देना, छोटी बात में बड़ी बात कह देना, तो गागर में सागर भरना। भगवान कृष्ण ने गीता में अपनी सारी शिक्षा को गागर में सागर के समान भर दिया है। मतलब गीता तो छोटी पुस्तक दिखती है देखने में, लेकिन उसका अर्थ बहुत ही व्यापक और विशाल है। घोड़े बेचकर सोना, निश्चिंत होकर सोना। परीक्षा समाप्त होते ही हो जाने पर विद्यार्थी घोड़े बेचकर सो गए या विद्यार्थी घोड़े बेचकर सोया। तो इस प्रकार मुहावरे दिए जाएंगे और मुहावरों के आप वाक्य स्वयं रचना करेंगे, केवल हम उसके अर्थ देंगे। छक्के छुड़ाना, बुरी तरह हराना। फिर है दांतों तले उंगली दबाना, हैरान रह जाना, नौ दो ग्यारह होना, भाग जाना, बाल की खाल निकालना, पूरी छानबीन करना। तो इस प्रकार से ये मुहावरे हैं और मुहावरों के अर्थ आपको दिए जाएंगे, जिसके आधार पर आप वाक्य की रचना स्वयं करेंगे। इस प्रकार अपना ये आज मुहावरा भी कंप्लीट हुआ। धन्यवाद।